ओम शांति। 15 जनवरी 2024 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। आज की मुरली का सार मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे, पावन बनने के लिए याद की यात्रा बहुत जरूरी है। पावन बनना है तो याद की यात्रा बहुत बहुत जरूरी है। तो याद की यात्रा माना बाबा की याद में चलते हुए मेरे में रोजाना सुधार आता रहे। यही मुख्य सब्जेक्ट है, क्योंकि मुझे सुधार करना है, मुझे चढ़ती कला में जाना है, तो मुझे अपने अंदर सुधार को देखना भी है। और सुधार को देखेंगे तो खुशी होगी। जब तक हमें सुधार नहीं मिलेगा तो हमें खुशी भी नहीं होगी, खुद को दुख होगा कि क्या फायदा मेरा, मैं क्यों गलतियां कर रहा हूं। तो जब हम अपने आप को सुधरते हुए देखता है तो खुशी रहती है। यही ब्राह्मण जीवन है, यही ब्राह्मण जीवन है। इस योग बल से सर्विसेबल गुणवान बनते, बन सकते हो। यही मुख्य सब्जेक्ट है। इस योग बल से तुम सर्विसेबल गुणवान बन सकते हो। प्रश्न, तुम बच्चे जो योग सीखते हो यही सबसे निराला योग है। तुम बच्चे योग सीखते हो यही सबसे निराला योग है। कैसे? उत्तर, आज तक जो योग सीखते या सिखाते आए वे मनुष्यों का मनुष्यों के साथ योग जुटा। इससे जुड़ा मनुष्यों का मनुष्यों से योग, गुरु जी से, महात्मा जी से, जो भी, या परिवार के लोगों से। लेकिन अभी हमें निराकार के साथ योग लगाते हैं और ये लोग योग लगाना सिखा भी निराकार सकता है। मनुष्यों ने अपने साथ योग लगाना सिखाया और निराकार परमात्मा आकर हमें निराकार स्वयं परमात्मा के साथ योग लगाना सिखाते हैं। निराकार आत्मा निराकार को बाप, निराकार बाप को याद करे, क्योंकि निराकार बाप जो सारे संसार की आत्माओं का बाप है वो सर्व के कल्याण का ही रास्ता दिखा सकते हैं। ये है सबसे निराली बात, यह है सबसे निराली बात। दुनिया में कोई भगवान को याद भी करते तो बिगर परिचय, ऑक्यूपेशन के बिना किसी को याद करना ये भक्ति है। बिना किसी के ऑक्यूपेशन को जाने कि वो क्या करता है क्या नहीं करता, और हम उसका कहना मानना शुरू कर दें, वो हमें डुबो देगा।
हमें पता तो हो कि वो हमारे को सही मार्गदर्शन करेगा। जब ये निश्चय हो तब तो उसको, उसका कहना माने। ज्ञानवान बच्चे परिचय सहित याद करते हैं। जो ज्ञानवान बच्चे होते हैं वो परमात्मा को यथार्थ रीति से जानते हैं। परमात्मा को यथार्थ रीति से जानने का मतलब होता है, पहली बात उसका हम स्वरूप को जानते हो। परमात्मा एक निराकार सूक्ष्म अति सूक्ष्म, जो इन आंखों से देखा नहीं जा सकता, वो इतना सूक्ष्म परमात्मा है और वो हम आत्माओं का सर्वोच्च गाइड है। उसकी गाइडेंस ही हमारे लिए मार्गदर्शन है, क्योंकि वो जो रास्ता दिखा रहे हैं वो रास्ता दुनिया में और कोई नहीं दिखा सकता, जिसमें सर्व आत्माओं का कल्याण समाया हुआ, और वो भी कैसे समाया हुआ हो उसका भी सारा राज समझाया। सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज समझाया, कर्मों की गुह्य गति समझाई कि हम जो करेंगे वो हमें लेना ही होगा और जो लेंगे वो देना भी होगा। बिना हिसाब बराबर किए हम कभी घर जा नहीं सकते। ये वंडरफुल राज सिवाय परमात्मा के और सृष्टि के आदि मध्य अंत का क्लियर इतना स्पष्ट राज ना तो किसी ने समझाया और ना समझा सकता है। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं। बच्चों को पहले पहले तो बाप का परिचय मिला है। छोटा बच्चा पैदा होता है तो उनको पहले पहले माँ बाप का परिचय मिलता है। तुम्हारे में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार हैं। जिनको रचता बाप का परिचय मिला है ये भी बच्चे जानते हैं। ऊंचते ऊंच बाप ही हैं, उनकी ही महिमा बतानी है, महिमा गाते भी हैं। शिवाय नमः, ब्रह्मा नमः, विष्णु नमः, शोभता नहीं। शिवाय नमः शोभता है, ब्रह्मा देवताय नमः, विष्णु देवताय नमः अक्षर शोभता है, उन्हों को देवता कहना पड़े। ऊंचते ऊंच है भगवान। जब कोई आते हैं तो पहले पहले बाप की ही महिमा जरूर बतानी है। वह सुप्रीम बाप है। बच्चे भूल जाते हैं कि बाप की महिमा कैसे सुनाएं। पहले तो यह समझाना है कि वे सुप्रीम बाप है।
टीचर भी है, सतगुरु भी है, तीनों को याद करना पड़े। यूं तो याद शिव बाबा को ही करना है तीनों रूप में, तीनों रूप में ये तो पक्का करना पड़े।
तीनों रूप ब्रह्मा विष्णु महेश।
ब्रह्मा विष्णु शंकर, क्योंकि परमात्मा आकर अपने कार्य इन तीनों के द्वारा करते हैं। और ये तीन कर्तव्य हैं, आत्माएं तीन नहीं है, ये तीन कर्तव्य हैं, तीन काम हैं, परंतु तीन आत्माएं नहीं हैं। आत्मा एक ही है, उसके पार्ट तीन है। ब्रह्मा के रूप में स्थापना, शंकर के रूप में फिर विनाश, और फिर विष्णु के रूप में पालना। तब तो करते हैं। उन्होंने तो ऊंचे ते ऊंच बाप को ठिक्कर भीतर में कर दिया, कण कण, फिर कण कण में भगवान है तो कण कण में पूजा भी शुरू कर दी, पत्थर उठा के पूजना शुरू कर दिया, कहीं भी रख दिया, बोले जिसमें भगवान है, बस इसको नहला धुला दिया है, गंगा जी में डुबो के लेके आए हैं, अब ये पवित्र हो गया इसको। और मनुष्य गंगा जी में नहा के पवित्र ना होता, पत्थर पवित्र हो जाता है। मनुष्य में भी कह देते हैं, लेकिन मनुष्य तन में भी सदैव तो रह नहीं सकता। परमात्मा कहते हैं मैं आता हूं, मनुष्य तन में आता हूं, आकर आपको पढ़ाता हूं, पर तो मैं सदैव तो उस तन में नहीं रह सकता। वे तो सिर्फ लोन लेते हैं, किराए पर लेता हूं थोड़ी देर के लिए अपना पार्ट बजाने के लिए। वो खुद कहते हैं मैं इनके तन का आधार लेता हूं। तो पहली बात पक्की करनी है कि बाप है सत्य, क्योंकि हमें परमात्मा के बारे में मालूम होना चाहिए कि परमात्मा ही एक सत्य है। वही सत्य नारायण की कथा सुनाते हैं। नर से नारायण सत्य बाप ने बनाया है। सतयुग में इन लक्ष्मी नारायण का ही राज्य था। वे कैसे बने? वे कैसे बने? किसने बनाया? कब कथा सुनाई? कब RajaYoga सिखाया? ये सब तुम अभी समझते हो, ये सब तुम अभी समझते हो। और सब योग होते, और सब योग होते हैं मनुष्यों के, मनुष्यों के साथ। बाकी सब योग किसके साथ होते हैं? मनुष्यों के, मनुष्यों के साथ होते हैं। ऐसा होता नहीं जो मनुष्य का योग निराकार के साथ हो। ऐसा कोई दुनिया में सिखाता ही नहीं कि किसी का योग निराकार परमात्मा के साथ हो।
है नहीं।
वे भी परिचय से आजकल भल शिव से योग लगाते हैं, पूजा करते हैं, परंतु जानते उनको नहीं।
ये भी नहीं समझते कि प्रजापिता ब्रह्मा जरूर साकार दुनिया में होगा। मुंझे हुए हैं, समझते हैं प्रजापिता ब्रह्मा तो पहले पहले सतयुग में होना चाहिए। अगर सतयुग में प्रजापिता ब्रह्मा हो तो फिर सूक्ष्म वतन में क्यों दिखाया है? अर्थ नहीं समझते हैं। ये साकार है कर्म बंधन में और वे सूक्ष्म है कर्मातीत। ये ज्ञान कोई में भी नहीं, ये ज्ञान कोई में भी नहीं है।
कोई भी
ज्ञान देने वाला एक बाप ही है। वह जब आकर ज्ञान दे तब तुम दूसरों को सुनाओ। बाप का किसको परिचय देना बहुत सहज है, अल्लाह पर ही समझाना है। ये सभी आत्माओं का बेहद का बाप है। ये सभी आत्माओं का बेहद का बाप है।
बेहद का
किसको परिचय देने में कोई तकलीफ नहीं होती है, परंतु निश्चय नहीं, परंतु निश्चय नहीं, प्रैक्टिस नहीं, तो किसको समझा नहीं सकते।
निश्चय
निश्चय खुद को निश्चय नहीं है, दूसरों को क्या समझाएँगे।
ना, फिर वो क्या समझ
किसको ज्ञान नहीं देते तो गोया अज्ञानी है। यदि किसी को ज्ञान नहीं देते तो बाबा कहते तुम अज्ञानी हो।
अज्ञानी
ज्ञान नहीं तो भक्ति है ना। देह अभिमान है, ज्ञान होगा ही देही अभिमानी में। हम आत्मा हैं, हमारा बाप परम पिता परमात्मा, वही बाप टीचर सतगुरु भी है, प्रजापिता ब्रह्मा भी है, है ना। बाप ने प्रजापिता ब्रह्मा का ऑक्यूपेशन भी बताया है, अपना भी ऑक्यूपेशन बताया है। मनुष्यों ने तो शिव और शंकर को मिलाकर एक कर दिया है। कहते हैं शंकर ने आँख खोली तो विनाश हो गया। अब विनाश तो बॉम्ब से, नेचुरल कैलेमिटीज से होता है। शिव शंकर महादेव कहते हैं ये चित्र कोई यथार्थ नहीं है। ये जितने भी भक्ति मार्ग के चित्र बने हुए हैं, कोई भी चित्र यथार्थ नहीं है, सब झूठे हैं।
नहीं।
ये सब भक्ति मार्ग के चित्र हैं, क्योंकि कुछ जानते नहीं, जो समझ में आया चित्र बना के रख दिए।
वहां ऐसी कोई बात नहीं। प्रजापिता ब्रह्मा भी देहधारी है। कितने ढेर बच्चे हैं? प्रजापिता ब्रह्मा भी देहधारी है, कितने बच्चे हैं? तो ये सब चित्र पूजा के लिए। बाप ने समझाया है, ये व्यक्त वे अव्यक्त। ये जो ब्रह्मा बैठा है ये अभी व्यक्त है, व्यक्त माना शरीर में है, और फिर अव्यक्त, फिर ये अशरीरी हो जाता है। जब अव्यक्त बने तो फरिश्ता हो जाते हैं। जब शरीर छोड़ा अव्यक्त फरिश्ता बन गया। मूल वतन सूक्ष्म वतन दोनों ही हैं जरूर, क्योंकि मूल वतन भी है और सूक्ष्म वतन भी है, परंतु दोनों हैं अवस्थाएं, ठीक है। बाकी कोई ऐसा स्थान नहीं है कि जहां जिस विशेष पर्टिकुलर स्थान को कहा जाए कि ये मूल वतन है, ये सूक्ष्म वतन है, ये स्थूल वतन, ये तीनों अवस्थाएं हैं। जब हम आत्मिक स्थिति में रहकर संकल्प की दुनिया में काम करते हैं तब हम हैं सूक्ष्म वतन में, और जब हम आत्माएं संकल्प शून्य हो जाते हैं तब हम हैं मूल वतन में। वो हमारा मूल वतन का मतलब हम आत्माओं की मूल अवस्था, जहां आत्मा कोई संकल्प नहीं, मतलब इन पांचों तत्वों की दुनिया से न्यारी है ही नहीं। पांचों तत्वों के उनके, क्योंकि पांचों तत्वों में होने पर भी और ना होने पर भी कोई फर्क नहीं पड़ता। आत्मा आग में पड़ी हो, आत्मा को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। आत्मा पानी में है तो भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब कोई पांचों तत्व आत्मा पर कोई असर नहीं कर सकते, परंतु वो कहाँ होगी, किस स्थान पर होगी, उसका कोई स्थान चाहिए ही नहीं, क्योंकि उसको स्पेस की जरूरत नहीं है। वो जहां भी है, वो चाहे कहीं भी है, परंतु वो क्या है, संकल्प शून्य। संकल्प है तो जहां संकल्प वहीं वो है। यदि उसने संकल्प यहां बैठे बैठे अमेरिका का किया तो अमेरिका में चली गई, मतलब शरीर को भी चला रही है और अमेरिका में भी अपना पार्ट बजाने के लिए चली जाए। मतलब जहां उसका पार्ट हो, मतलब वहां जाने के लिए तो वहां जाएगी, नहीं तो नहीं। बाकी विजुलाइज करते रहना ये भक्ति मार्ग है कि दृश्य देखते रहो जी। मूल वतन सूक्ष्म वतन दोनों ही हैं जरूर। सूक्ष्म वतन में भी जाते हैं, मतलब संकल्पों की दुनिया में, मतलब इस दुनिया से संबंध खत्म, सब भी आत्माएं बराबर, संकल्प के अनुसार काम चल रहा है। बाप ने समझाया है प्रजापिता ब्रह्मा जो मनुष्य है वही फरिश्ता बनता है।
फिर राजाई का भी उसमें दिखाया है। फिर ये राज्य करेंगे, फिर ये राज्य करेंगे। सूक्ष्म वतन के चित्र ना हो तो समझाने में मुश्किलात हो। वास्तव में विष्णु का चतुर्भुज रूप भी है नहीं। कितना क्लियर कह रहे हैं, चित्र ना हो तो कैसे समझाए, परंतु वह सच्चाई ये है कि कोई चार भुजाओं वाला विष्णु होता नहीं। चित्र केवल सिर्फ समझाने के लिए हैं, बाकी वो सच्चाई नहीं है। ये है भक्ति मार्ग के चित्र, ज्ञान मार्ग के चित्र नहीं है। ये है भक्ति मार्ग के चित्र। बाप समझाते हैं आत्मा के ही को ही पतित से पावन बनना है, पवित्र बनकर चली जाएगी अपने धाम, पवित्र बनकर के चली जाएगी अपने धाम। आत्माएं निराकारी दुनिया में रहती, आत्माएं निराकारी अवस्था में रहती हैं, जहां उनका शरीर नहीं, जहां उनके आकार को हम बना नहीं सकते। जो उनका रूप है उस रूप को हम कहीं भी आकार दे नहीं सकते। हमारी ये असमर्थता है, आकार है। ये नहीं कहेंगे कि परमात्मा का आकार नहीं है। निराकार का अर्थ है परमात्मा का आकार है, परंतु हम उसे बना नहीं सकते, हम उसे इन चर्म चक्षुओं से देख नहीं सकते, उसे हम ज्ञान के तीसरे नेत्र से देख सकते। कल की मुरली में समझाया था ना बाबा ने कि आत्मा और शरीर ये दोनों क्या हैं, अलग। जब हम क्या कहते हैं आत्मा समझेंगे तो हम हैं आस्तिक, और जब हम देह समझेंगे तो हम हैं नास्तिक। तो आत्मा समझ कर रहना, बाकी सूक्ष्म वतन की कोई मुख्य कहानी है नहीं। कहानी तो वहां हो जो कुछ हो, ये सिर्फ समझाने के लिए चित्र है। कितनी अच्छी बात है और कितना क्लियर बाबा कहते हैं, उसकी कोई कहानी नहीं है। भी सूक्ष्म वतन में क्या होता है, कैसा होता है, कुछ नहीं, कोई कहानी नहीं है। कब बना, कैसे बना, ये हमारे शरीर की कहानी है, हम दुनिया की कहानी है, परंतु सूक्ष्म वतन की मुख्य कहानी है नहीं। बस सिर्फ वो चित्रों, चित्र इसलिए है समझाने के लिए। इससे और क्लियर बाबा क्या समझा सकता है। सूक्ष्म वतन का राज भी बाप अभी समझाते हैं, पहले कोई जानते नहीं। तो मूल वतन सूक्ष्म वतन है, फिर है स्थूल वतन जहां हम रहते हैं। तो पहले सबको बाप का परिचय देना है।
भक्ति मार्ग में भी बाबा को हे भगवान, हे प्रभु कहते हैं, सिर्फ जानते नहीं, हमेशा कहते हैं शिव परमात्माए नमः।
नहीं।
शिव देवता कभी नहीं कहेंगे, ब्रह्मा देवता कहेंगे। शिव को परम पिता परमात्मा कह, ही कहते हैं। शिव देवता कभी नहीं कहेंगे, शिव परमात्मा ही कहेंगे। उनको फिर सर्वव्यापी थोड़े ही कहा जाता।
भाई ये गानों में और वैसे गाते रहते हैं ना, देव में देव महादेव, मतलब सबसे श्रेष्ठ उसी को मानते हैं।
हाँ, परंतु जानते नहीं बेचारे। उनको फिर सर्वव्यापी थोड़े ही कहा जाता है। शिव परमात्मा को सर्वव्यापी तो नहीं कह सकते ना। पतितों को पावन बनाने का कर्तव्य करना है तो क्या भीतर ठिकर में जाकर करेंगे? आखिर आत्माओं को बैठ पढ़ाएंगे ना, आत्माओं को पतित से पावन बनाना है ना। आत्माएं जब पतित से पावन बनेंगी तो प्रकृति भी पावन बनेगी। उसको ही घोर अंधियारा कहा जाता है। ये भी ड्रामा में नूंद है, ये भी ड्रामा में नूंद है। बाप आकर समझाते हैं, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारता। किसकी ग्लानि? वो लोग तो श्लोक गा देते हैं, श्लोक सुनाकर फिर अर्थ सुनाते हैं। ये तो तुम बच्चों को वहां जाकर देखना चाहिए, वहां जाकर देखना चाहिए, बोलना चाहिए कि हम इनका अर्थ समझाते। पहले उनसे सुनो, फिर उनको बताओ, फिर फट से बैठ सुनाना। पहले उनकी सुनो, फिर उनको फट से बैठकर सुनाना चाहिए। ऐसे थोड़े समझेंगे कि ये बीके भल सफेद ड्रेस है, परंतु छापा थोड़े ही लगा हुआ है। तुम कहां भी जाकर सुन सकते हो और कह सकते हो, इसका अर्थ तो बताओ, देखो वो क्या सुनाते हैं। बाकी ये इतने सब चित्र तो डिटेल हैं, विस्तार से समझने के लिए हैं। अथाह ज्ञान है। सागर को स्याही बनाओ तो भी अंत नहीं।
नहीं
फिर सेकंड की भी बात सुनाई। सिर्फ बाप का परिचय देना है, सिर्फ बाप का परिचय देना है।
परी
वही बेहद का बाप स्वर्ग का रचयिता है। हम सभी उनके बच्चे हैं, ब्रदर्स। हम सब उनके बच्चे आपस में भाई भाई हैं। तो हमको भी जरूर स्वर्ग का राज्य होना चाहिए, परंतु सबको मिलना चाहिए।
बाप आते ही हैं भारत में और भारतवासी ही स्वर्गवासी बनते हैं।
बनते।
दूसरे तो आते ही पीछे हैं, दूसरे तो आते ही पीछे हैं। ये तो बहुत सहज है, परंतु समझते नहीं। बाबा को तो वंडर लगता है। एक दिन गणिकाएं आदि भी आकर सुनेंगी, पिछाड़ी में आने वाले तीखे हो जाएंगे। वहां भी कोई जाकर सर्विस कर सकते हैं। बहुतों को लज्जा आती है, देह अभिमान बहुत है। बाबा कहते हैं वैश्याओं को भी समझाना है। भारत का नाम भी उन्होंने ही गिराया है। इसमें मुख्य चाहिए योग बल, मुख्य चाहिए योग बल। बिल्कुल ही पतित है, बिल्कुल ही पतित हैं। पावन होने के लिए याद की यात्रा चाहिए। अभी वे याद का बल कुछ कम है। किसमें ज्ञान है तो फिर याद कम है। डिफिकल्ट सब्जेक्ट है, इनमें जब पास हो तब गणिकाओं का उद्धार कर सके। पहले खुद पावरफुल हो तब तो गणिकाओं का भी उद्धार कर सके। अच्छी अनुभवी माताएं जाकर समझाएं। कन्याओं को तो अनुभव नहीं है, माताओं को तो अनुभव है, माताएं समझा सकती हैं। बाप कहते हैं पवित्र बनो तो विश्व के मालिक बन जाएंगे, दुनिया ही शिवालय बन जाएगी, दुनिया ही शिवालय बन जाएगी। सतयुग को शिवालय कहा जाता है, वहां अथाह सुख, वहां अथाह सुख है। उन्हों को भी ऐसे समझाओ, उन्हों को भी ऐसे समझाओ कि बाप कहते हैं अब प्रतिज्ञा करो पवित्र बनने की। ऐसे पतितों को पावन बनाने की तलवार बहुत तीखी चाहिए, बहुत तीखी चाहिए। इसमें शायद अभी देरी है, इस, हाँ, इसमें शायद अभी देरी है।
देरी है,
समझाने में भी नंबरवार हैं, सेंटर पर रहते हैं, बाबा जानते हैं, सब एक रस नहीं है, सब एक रस नहीं है।
नहीं।
सर्विस पर जो जाते हैं उनमें रात दिन का फर्क, तो पहले जब किसको समझाओ तो बाप का ही परिचय दो, बाप की ही महिमा करो। इतने गुण सिवाय बाप के कोई दे ना सके और किसके हो नहीं सकते।
देना।
वही गुणवान बनाते हैं। बाप ही सतयुग की स्थापना करते हैं। अभी ये है संगम युग, जबकि तुम पुरुषोत्तम बन रहे हो। तुम आत्माओं को बैठ समझाएंगे, ये तो समझाते हो आत्मा का ही शरीर है। कहां तक कोई समझते हैं, ये शक्ल से मालूम पड़ जाता है। उनकी शक्ल से पता लग जाएगा कि इनको ये ज्ञान की बातें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। कोई मूडी होते हैं तो सारी शक्ल ही बदल जाती है। अभी देखो तो मौज में और अभी देखो तो रोने लग जाएगा, मूड चेंज हो गया। आत्मा समझ बैठेंगे तो शक्ल भी अच्छी रहेगी और ये भी प्रैक्टिस होती है, इसकी भी प्रैक्टिस होती है। घर गृहस्थ में रहने वाले इतने उछल नहीं सकते। जो घर गृहस्थ में परिवार में रहने वाले हैं वो इतनी अच्छी तरह उछल नहीं सकते। मतलब उछलने का मतलब है ज्ञान सुनाए दुनिया को जा करके, घर बैठे नहीं रहे नहीं सकते, क्योंकि गोरख धंधा लगा पड़ा है। रोटी नमक सब्जी ये दुनिया भर के झमेले लगा पड़ा है। पूरा अभ्यास करें तब चलते फिरते उठते बैठते पक्के हो। याद से ही तुम पावन बनते हो। आत्मा जितना योग में रहती है उतना पावन बनती है। सतयुग में तुम सतो प्रधान थे तो बहुत खुश, तो बहुत खुश थे। अभी संगम पर तुम हंसते बहलते रहते हो। बेहद का बाप मिला, बाकी क्या चाहिए? बाकी क्या चाहिए? बाप पर तो कुर्बान होना है। साहूकार कोई मुश्किल निकलते हैं, गरीबों को ही मिलता है। ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है, धीरे धीरे वृद्धि को पाते रहेंगे। कोर्टों में कोई विजय माला का दाना बनते हैं, बाकी प्रजा तो बननी ही है नंबर वार। प्रजा तो बननी ही है नंबर वार। कितने ढेर बन जाएंगे, साहूकार गरीब सब होंगे। ये पूरी राजधानी स्थापन हो रही है, बाकी सब अपने अपने सेक्शन में चले जाएंगे। तो बाप समझाते हैं बच्चों को दैवी गुण भी धारण करने हैं, तुम्हारा खान पान भी अच्छा चाहिए। तुम्हें कभी ये आश नहीं रहनी चाहिए, रखनी चाहिए कि मैं फलानी चीज खाऊं।
ये आशाएं यहाँ होती हैं। बाबा के बड़े बड़े वानप्रस्थियों के आश्रम देखे हुए हैं, बड़ी शांति से रहते हैं। यहाँ तो ये बेहद की बातें सब बाप समझाते। वैश्याएं गणिकाएं भी ऐसी ऐसी आएंगी जो तुमसे भी तीखी हो जाएंगी।
तीखी हो
बड़े फर्स्ट क्लास गीत गाएंगी जो सुनते ही खुशी का पारा चढ़ जाएगा।
चढ़ जाए
जब ऐसे गिरे हुए को तुम समझाकर श्रेष्ठ बनाओ, तब तुम्हारा नाम भी बहुत ऊंचा होगा।
बाला
कहेंगे वाह, ये तो वैश्याओं को भी इतना ऊंच बनाती हैं। खुद ही कहेंगे हम शूद्र थे, अब ब्राह्मण बने हैं, फिर हम सो देवता क्षत्रिय बनेंगे। बाबा हर एक को समझ सकते हैं कि ये कुछ उन्नति को पाएंगे वाह नहीं। पिछाड़ी में आने वाले उनसे आगे चढ़ जाएंगे। आगे चलकर तुम सब देखेंगे, अब भी देख रहे हो नए बच्चे सर्विस में कितना उछलते। जो नए नए बच्चे होते हैं ना, नया नया ज्ञान सुनते उनको बड़ी खुशी होती है। समझते हम सबको जा करके ये ज्ञान सुनाएं, उछलते हैं।
होता है
अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, पतितों को पावन बनाने की सेवा करो। गणिकाओं वैश्याओं को ज्ञान दो, गिरे हुए को उठाओ, उनका उद्धार करो, तब नाम बाला हो, तब नाम बाला हो।
बाला
स्वयं की दृष्टि को पवित्र बनाने के लिए चलते फिरते अभ्यास करो कि हम आत्मा हैं, आत्मा से बात करते हैं, बाप की याद में रहो तो पावन बन जाएंगे।
बन जाए।
वरदान, अनादि स्वरूप की स्मृति द्वारा संतुष्टता का अनुभव करने और कराने वाले संतु संतुष्ट मणि भाव। क्या बनो? संतुष्ट मणि बनो। अपने अनादि और आदि स्वरूप को स्मृति में लाओ और उसी स्मृति स्वरूप में स्थित हो जाओ तो स्वयं भी स्वयं से संतुष्ट रहेंगे और औरों को भी संतुष्टता की विशेषता का अनुभव करा सकेंगे।
असंतुष्टता का कारण होता है अप्राप्ति, क्योंकि कोई चीज चाहिए और वो नहीं मिल रही तो गुस्सा आएगा, नाराज होगा, संतुष्ट नहीं हो सकता। आपका स्लोगन है पाना था वो पा लिया। बाप का बनना अर्थात वर्षे का अधिकारी बनना। ऐसी अधिकारी आत्माएं सदा भरपूर संतुष्ट मणि होंगी, संतुष्ट मणि होंगी। स्लोगन, बाप समान बनने के लिए समझना, चाहना और करना, इन तीनों की समानता। बाप समान बनने के लिए समझना, चाहना और करना, हाँ, इन तीनों की समानता।
करना,
जो समझ में आया वही चाहना है और वही करना है। ये नहीं कि समझ में तो आया ये करना होना चाहिए, कर रहा हूं मैं कुछ और अपनी समझ से, और कर, कर चाहना कुछ है, करना कुछ है, समझना कुछ है, तो फिर सफलता नहीं मिल सकती। अव्यक्ति साइलेंस, अव्यक्त मास है। अव्यक्ति साइलेंस के द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। वरदानी रूप से सेवा करने के लिए पहले स्वयं में शुद्ध संकल्प धारण करो। सारा दिन शुद्ध संकल्पों के सागर में लहराते रहो और जिस समय चाहे शुद्ध संकल्पों के सागर के तले में जाकर साइलेंस स्वरूप हो जाओ, साइलेंस स्वरूप हो जाओ। आपकी ये डीप साइलेंस स्थिति वायुमंडल का परिवर्तन कर देगी और आप स्वयं को डबल लाइट फरिश्ता अनुभव करेंगे, डबल लाइट फरिश्ता अनुभव करेंगे। अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।